यूपी आम आदमी पार्टी के नेता संजर सिंग प्रेस कॉन्फरेंस कर रहे हैं रुख करते हैं वहीं मुझे लगता है सभी राजनीतिक दलों के अपने फैसले हैं अपना नेत्रत्व है उनका और वो सब नेड़े लेने के बारे में स्वतन्त रहें आदमी पार्टी से संबंदित कोई सवाल होगा तो उसका जवाब मैं जरूर दे सकता हूँ अभी अगर आज हम बात करें जिलापंचायत अद्धक्ष के चुनाओं की तो आदित नाजी की सरकार ने जिलापँचायत अध्धक्ष के चुनाओ को अपरहित कर लिया है इसको धनबल, बाहुबल और भ्रस्टाचार से समर्पित उसके चर्णों में गिरा चुनाओ बना दिया है अगर एक चुनाओ जो जिला पंचायत अध्यक्ष के लिए है उसको आप भरस्ताचार को समर्पित कर देंगे थनबल को समर्पित कर देंगे बाहुबल को समर्पित कर देंगे तो पंचायत की इकाई को मजबूत करने का जो सपना रास्टकिता महत्मा गांदी ने देखा था जो पंचायत की इकाई को मजबूत करने का सपना हमारे देश के संविधान ने देखा है वो कैसे पूरा होगा ये एक बहुत महत्तुपूर्ण बात है पचीस पचीस जिला पंचायत अद्धिक्ष निर्विरोथ चुने जा रहे है आज खबरें आ रही हैं यहां हलकाओ वहां धमकाओ इन पे मुकदमाओ इनको पैसे इनको तोड़ो इनको तो यह जो कुछ भी हो रहा है बहुत ही दुरभाद के पूर्ण है चुनावायोग को इसमें हस्तक्षेप करना चाहिए और जितने भी जिला पंचायत अद्धिक्ष के चुनाओ है उत्तर प्रदेश में उसको निरस्ट करके बलाग प्रमुख और जिला पंचायत अद्धिक्ष के चुनाओ अगर इमानदारी से चाहते हैं तो इसको सीधे जंता से कराईए सीधे जंता से कराईए आधितनाजी ने तो कहा था कि हम इसको सीधे जंता से कराएंगे क्यों नहीं आज तक करा रहे हो तो ये एक बहुत गलत काम है जो इस वक्त हम लोगों को जिलापन चाहे तो देख चुनाओं में देखने को मिलगा है आप देखे ना एक साल से सक्रियता हमारी बड़ी चोधा मुकद में लिखे गए अभी तक रास्तोद्रो भी लिख दिया गया मेरे उपर मेरे पार्टी का दफ्तर भी बंद करा दिया तो उत्कीलन के जितने कदम आदितनाज जी उठा सकते थे उन्होंने उठाया सर्वाइब तो अभी तक कर रहे हैं आगे देखा जाए अभी फ्रांस की सरकार ने उपर नया एक जाँच पैठा दी रहे हैं और कॉंग्रेस पार्टी नहां पर जेपी सी की मांग कर रही है आप क्या कहें देखिए एक चीज ये समझ लीजे कि हम लोग निश्चित रूप से सुप्रीम कोर्ट के फैसले के आगे कुछ नहीं बोल सकते सुप्रीम कोर्ट का फैसला इसमें आ चुका है लेकिन सुप्रीम कोर्ट के सामने जो तथ्य रखे जाते हैं उसके आधार पर फैसला होता है कोई भी नया एले हाई कोर्ट हो सुप् के रखे गए यहां तक कि PAC की कमेटी की रिपोर्ट का जो हमाला न्याय लेकर सामने दिया गया वो भी गलत दिया गया था उसकी भी जानकारी गलत दी गई तो मन गडंद तरीके से राफैल के मौमले में केंदर सरकार ने अपनी रिपोर्ट तैयार की और उस रिपोर्ट के आधार पर सुप्रीम कोर्ट ने अपना फैसला दिया मैं उसमे कोई टिकमड़ी नहीं करना चाहूंगा लेकिन एक सवाल जरूर उठता है और बार बार उठता है कि पाथ सो करोन का जहाज सोला सो करोन में क्यों खरीदा गया इसका जवाब आस तक भारती जनता पार्टी और नरिंद्र मोदी जी और उनकी सरकार ने लिया और मैं खुद याचिका करता था उस मामले में तो मैं आपको ये बता सकता हूँ तो इसलिए तीन गुना ज़्यादा दाम में जहाज खरीदे गए ये तो एक सच है उसको लेकर फ्रांस में भी तमाम सवाल उठे और वहां भी तमाम खुलासे हुए लेकिन उसको इग्नोर किया गया सरकार किया उस अपनी इकाईयों को एचेल जैसी इकाई को नजरंदाज करके दलाली और भरस्टाचार करने के उद्देसे से अगर कोई खरीद हुई है तो उस पर सवाल जरूर उठेगा जैपीसे कोई राष्टा निकले का आपको लगता है अब तो सरकार दूसरी मुद्रा में चली गए यह मुझे लगता नहीं है कि जैपीसी कोई बनाने वाले हैं वो मांग करना किसी भी राजनीतिक दल का धर्म है तो मांग कर सकते हैं लेकिन ऐसी सरकार से आप बार बार मां करके सरकार को एक समाधान निकालना चाहिए अब यहां की जो सरकार आदित तनाच जी की है वो समाधान निकालने के बजाए यह कहती है कि आप फीस आगे बढ़ाईए मत अरे जो फीस है वही देने की हालत में लोग नहीं है तो वो आज का एमेले राम उतार एक फिल्म आई थी तो उसमें एक भरस्टाचार का मामला उस पिक्चर में दिखाए गया है तो उसमें कहा जाता है कि इस चीज का दाम इतना बढ़ाओ तो उसने कहा नहीं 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 इस चीज का दाम एक रुपए और जादा बढ़ा दो तो बोले क्यों बोले जब लोग हला करेंगे ते एक रुपए कम कर देंगे तो अपना सारा खेल इन लोगों का चलता रहे और जंता को खाली गुम्रा करने के आप मुझे बताईए शहीदों के नाम पर वोट लेने वाले ये लोग दो साल तक पुलवामा के शहीद की आगरा में प्रतिमा लग जाती है दो सो बार शहीद की पत्नी आगरा से लखनव के चक्तर काटती है और अनावरा करने का समय मुख्यमंत्री को नहीं मिल रहा है ये इनकी असलियत है आग तक गाओं में गेट नहीं बन पाया बेसिक सिक्षा विभाग ने एक दिन की तंखा काटके उनके परिवार की मदद करने की बात कही थी आज तक वो 65 लाख रुपए की धनरासी नहीं मिल पाई ये इनका रास्टवाद ये इनका शहीदों के प्रतिप्रेम अभी चुनावा जाएगा तो वोट के लिए शहीदों का इस्तेमाल करेंगे और दो साल से शहीद कोशल गावज जी की प्रतिमा का अगर अनावरर सरकार नहीं कर पा रहे हैं तो आप समझ सकते हैं कि कितनी संवेदन हींता इस सरकार में प्रतिमा लाएगा जी संवेदन प्रतिमा अनाव तो बाएगा भावद